Thirty one thousand, fifty five hundred, three thousand, thirteen thousand and thirteen thousand. Approximately sixty five thousand के आसपास मतलब हमने खर्च किए हैं। और आप सत्तर मान लो, ठीक है, सत्तर हजार ना टाइटल में रखा हुआ अच्छा लग रहा था कि हाँ भाई साहब मोटे खर्चे कर दिए venom भाई ने। तो भाई ऐसा है यूट्यूबर की जिंदगी में ना storage की बड़ी दिक्कत है, क्योंकि हमारी वीडियो शूट होती है उसका storage, फिर हम वीडियो एक्सपोर्ट मारते हैं उसका storage, फिर हमें गेमें भी चाहिए, हम gaming वाले यूट्यूबर है ना, थोड़ी गेम टेस्टिंग चलती रहती है लैपटॉप वगैरह में, तो storage की भाई बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, उसका solution निकालना था एंड उसका solution हमने अप्रोक्सीमेटली सत्तर हजार में निकाल लिया। तो एक एक करके चीजें दिखाऊं आपको। सबसे पहले आता हमारा Seagate का एक्सपेंशन हमने लिया है, ये सोलह टीबी का एक्सपेंशन है। तो बेसिकली जब से हमने कैमरा अपग्रेड किया ना, अब जिस कैमरा में वीडियो बनाते हैं ये सोनी का ए सेवन एस थ्री है, तो फोर के सिक्सटी में हम शूट करते हैं, आप देखते हो वीडियो एकदम स्मूथ स्मूथ बनती है। तो एक एक वीडियो का डेटा हमारा तीस तीस जीबी का बन जाता है, चालीस चालीस जीबी का, और डेटा स्टोर करने भाई एक टीबी की हार्ड ड्राइव हमारी ऐसी भर जाती थी। ओ भाई साहब क्या जबरदस्त ड्राइव है भाई, लंबी चौड़ी मोटी। एक तो हमारी भाई storage ड्राइव निकल जाती है इसके अंदर से, थोड़ी बहुत पुस्तक की बातचीत जो हम कभी नहीं देखते, और एक डब्बा और निकल गया पावर अडाप्टर storage expansion के लिए। ये अलग अलग क्लिप्स हैं डिफरेंट डिफरेंट आपके बोर्ड में लगाने के लिए, किस टाइप का आपका बोर्ड है वही क्लिप आप लगा सकते हो आगे। और एक हमारे यहाँ पे कनेक्शन केबल मिल जाती है। एक हमने SSD का enclosure मंगाया था, ये ओरिको ब्रांड का है। जब भी आप अमेज़न पे सर्च करोगे ना SSD का enclosure, इसका टॉप पे रिजल्ट आता है। और भाई ये ले मत लेना, मैंने मंगाया था, ये खराब है बेसिकली, तीन हजार रुपए मेरे वेस्ट हो गए, ये भी मैंने अपने इन्वेस्टमेंट में इंक्लूड कर दी है। इसके अंदर मैंने अपनी SSD लगाई और अपना डेटा ट्रांसफर किया, लगभग पांच सौ छह सौ जीबी डेटा ट्रांसफर हुआ था, और ये इतनी तेज गर्म हो गया था और उसके बाद ये खराब हो गया। मुझे तो पहले डर था कि मेरी SSD तो नहीं खराब होगी, बट नहीं, SSD बच गई थी। तो इसे कर दिया जाए इग्नोर। अब ये महंगी महंगी डिवाइसेस हम अपने लिए खरीदते हैं, ऐसा कुछ आपकी भी लाइफ में होगा कि हाँ बहुत जरूरी है, आप खरीदना चाहते हो, बट वही है कहीं ना कहीं बजट की कमी आ जाती है। और आज की डेट में जो भी इन्वेस्टिंग या ट्रेडिंग वगैरह नहीं कर रहा है तो भाई आप जमाने में बहुत पीछे चल रहे हो। और आज की डेट में जो नए इन्वेस्टर और ट्रेडर है उनके लिए समझना भाई बहुत मुश्किल है। वो यही सोचते हैं कि भाई जो स्टॉक मार्केट है ना वो नसीब का खेल है, और जितने भी नए इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स हैं वो अपने किसी रिलेटिव से किसी फ्रेंड से पूछ के इन्वेस्टमेंट कर देते हैं और उनका पर्सनल एक्सपीरियंस कुछ होता नहीं है, फिर उनको भाई हो जाता है भारी नुकसान। अब बिना नॉलेज के शेयर मार्केट में आप इन्वेस्ट करोगे तो उसमें भाई रिस्क तो है ही। अब आपको अपनी मेहनत की कमाई शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करनी है तो एक अच्छा फाइनेंशियल एक्सपर्ट होना बहुत जरूरी है जो आपको गाइड करेगा। फाइनेंशियल एक्सपर्ट आपकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी को देख के आपको इन्वेस्टमेंट के सही ऑप्शंस देता है, और किसी एरे गहरे की एडवाइस लेने से बढ़िया तो फाइनेंशियल एक्सपर्ट की एडवाइस लो जिससे आपका मतलब नुकसान ना हो। यस, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ Motilal Oswal ऐप के बारे में। Motilal Oswal से जुड़ने पे आपको एक फाइनेंशियल एडवाइजर दिया जाता है जो आपको इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग से रिलेटेड एडवाइसेस भी देता है, और तो और आपको इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड गाइडेंस भी देता है। अब ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट करने के लिए सबसे पहले चाहिए होता है Demat Account, तो उसकी भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप Motilal Oswal से जुड़े हो और इनके पास थर्टी इयर्स प्लस का एक्सपीरियंस है एंड फिफ्टी लाख प्लस कस्टमर्स हैं। Motilal Oswal से जुड़ते आपको मिलते हैं बहुत सारे बेनिफिट्स। एक तो आपको फ्री Demat Account तो मिल ही जाएगा, और साथ ही आपको फर्स्ट ईयर कोई मेंटेनेंस चार्ज देने की जरूरत नहीं है, और flat brokerage at rupees twenty per lot मिलेगा। Demat Account ओपन करने के लिए आपको एक आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक प्रूफ लगेगा, और आपको रियल टाइम स्टॉक रिकमेंडेशन भी मिलेगी इनकी Motilal Oswal के जो मोबाइल एप्लीकेशन है, और वो भी बिल्कुल फ्री में। इनके साथ जुड़ते आपको एक वेलकम बास्केट भी दिया जाएगा जिसमें आप इनके एआई बेस्ड टूल्स यूज कर सकते हो, और साथ में ब्रोकरेज रिवर्सल भी मिलेगा। ये प्लेटफॉर्म बिल्कुल सेफ एंड सिक्योर है, आप मोबाइल एप्लीकेशन या फोन कॉल के थ्रू भी इन्वेस्ट कर सकते हो। तो सोच क्या रहे हो, इतने सारे बेनिफिट्स है, Link दिया डिस्क्रिप्शन में, उस पर क्लिक करो, अपना सिटी और फोन नंबर डालो और आज ही अपना Demat Account ओपन करो। फिर मंगाया मैंने सतरंगी बातचीत वाला हिसाब किताब, SSD enclosure asus rog का। ये 5500 का आया था हमारा। आप enclosure की एक बार भाई शक्ल देखो, क्या ही सुंदर enclosure आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसका एक अंदर से enclosure वाला केस मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल SSD गिरे तो इसमें बच जाएगी शॉक वगैरह एब्जॉर्ब करने के लिए। एक यहाँ पे ROG का आपको आर मिल जाता है। ये हमारा बेसिकली की रिंग है। एंड इसके अंदर हमारे को एक type A to type C cable मिल जाती है और एक हमारी type C to type C cable मिल जाती है और थोड़ी बहुत पुस्तक की बातचीत मिल जाती है। एंड एक यहाँ पे हमारे को इजेक्टर पिन मिल जाती है। इजेक्टर पिन का सीन क्या है, इसके अंदर ऑलरेडी मैं SSD लगा चुका हूँ, आपको दिखा देता हूँ एक बार। ये ऐसे लगा के हमारी इस तरीके से कुछ खुल जाएगी। ये WD की ब्लैक SN850 लगा रखी है मैंने इसके अंदर वन टीबी वाली, जो हमारी जेन फोर SSD है। अब ये WD की ब्लैक SSD मेरे पास एक तो पहले से थी, मैंने अपने PS5 के लिए मंगवाई थी, बट PS5 में मेरी काम नहीं आ रही थी क्योंकि उसमें मैं इतना ज्यादा खेल नहीं पा रहा था गेम। मैंने कहा क्यों ना external SSD वाला सीन बना लिया जाए। और ये एक मैंने जस्ट रिसेंटली भी ऑर्डर किया है अपने मेन पीसी के लिए, क्योंकि मेन पीसी के अंदर हम एडिटिंग कर रहे थे ना हमारे हार्ड ड्राइव के अंदर, तो भाई एडिटिंग में इतनी दिक्कत आ रही थी क्योंकि फोर के सिक्सटी वाली फुटेज है, रीड एंड राइट स्पीड कम होती है, तो मजा ही नहीं आ रहा था। तो मैंने एक टीबी की SSD लगाई और इसके बाद जो फील आई भाई एडिटिंग करने में, एक्सपोर्टिंग वगैरह भी फास्ट हो गई। और जब हम टाइमलाइन के अंदर अपनी फुटेज वगैरह एड ऑन करते हैं, जो हमारी टाइमलाइन रेंडर होती है वो भी भाई कम से कम तीन से चार गुना फास्ट हो गई है और हमारा वर्क फ्लो डेफिनेटली इंक्रीज हो गया। एंड बहुत लोगों के मन में डाउट आ रहा होगा कि external enclosure लें SSD चलाने के लिए हमारे को बढ़िया वाला, या फिर external SSD ले लें जो सैमसंग वगैरह की आती है। तो मैं सजेस्ट करूंगा आप सैमसंग वाली SSD लेना, वो सस्ती पड़ेगी, आठ नौ हजार रुपए में एक टीबी वाली मिल जाती है, वन थाउजेंड एमबीपीएस स्पीड वाली। ये enclosure में लगाने के बाद सेवन थाउजेंड एमबीपीएस स्पीड नहीं देती। जेन फोर SSD में हमारी seven thousand Mbps read and write speed होती है ना, वो इसमें नहीं मिलेगी आपको। Enclosure लगाने के बाद स्पीड आती है कम। आप अपनी स्क्रीन पर रीड एंड राइट स्पीड भी देख सकते हो, इसकी हमारे को वन थाउजेंड एमबीपीएस ही मिल रही थी, वो भी type c केबल के थ्रू, type a केबल के थ्रू फाइव हंड्रेड एमबीपीएस के आसपास मिलती है। तो यहाँ पे ये वाला जो ऑप्शन है ये उनके लिए जिनके पास एक्स्ट्रा SSD पड़ी है, किसी पीसी के अंदर आपकी यूज नहीं हो रही या फिर आपने खरीदी थी और आप समझ नहीं आ रहा क्या करना है, उनके लिए है। चाहे इसमें जेन थ्री लगा लो चाहे जेन फोर लगा लो, और कौन कौन से साइजेस की लग सकती है वो इसके डब्बे में मेंशन है, वो आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा, वीडियो पॉज करके देख लेना। अभी जो हमारी WD black SSD है, इसकी अपनी स्पीड सेवन थाउजेंड एमबीपीएस है रीड स्पीड, और फाइव थाउजेंड अप्रॉक्स एमबीपीएस है राइट स्पीड। मैं पीसी में लगा के मैंने टेस्ट किया था, और डेस्कटॉप पे लगने के बाद पीसीआई लेंस के थ्रू कनेक्ट हो जाते हैं ना, तो तगड़ी स्पीड आती है। तो हमारा जो डेटा ट्रांसफर वगैरह ना बहुत ईजिली हो जाता है। एंड इवन अगर आप इन SSDs पे आप gaming करते हो ना, उनके लोडिंग टाइम्स भाई बहुत कम हो जाते हैं। लाइक अगर एक गेम को लोड होने में दस सेकंड लग रहे हैं तो इसमें सिर्फ दो या तीन सेकंड ही लगेंगे। और ये external SSD का पता है मेरे को सबसे ज्यादा फायदा क्या हुआ, हमारे पास जैसे एक मेन सिस्टम है जिसमें हम एडिटिंग करते हैं और हमारे सेकेंडरी कुछ लैपटॉप्स वगैरह भी है, प्लस हमारा ट्रैवलिंग का भी रहता है। तो इसके अंदर हम अपना पूरा का पूरा प्रोजेक्ट उठा लेते हैं और डायरेक्टली भाई इसी से एडिटिंग करो, कोई दिक्कत ही नहीं, सीधा उठा के दूसरे पीसी में लगाओ, धड़ाधड़ एडिटिंग, एकदम बिल्कुल स्मूथ एक्सपीरियंस मिलता है। अगर यही चीज हम external हार्ड ड्राइव से करेंगे ना, जो ट्रेडिशनल हार्ड ड्राइव आती है वन टीबी की जो तीन चार हजार रुपए वाली, उसके अंदर भाई साहब पूरे लैग वैग मारते हैं। स्पेसिफिकली फोर के फुटेज की बात कर रहा हूं, वैसे टेन एट्टी पी अगर आप करोगे तो वो उनमें हो जाती है। तो यहाँ पे इसका बड़ा बेनिफिट है। प्लस जो आप कहते हो ना गेम टेस्ट करते हो भैया लैपटॉप्स वगैरह में, तो गेम आप एकदम डाउनलोड करते हो, हमारे इसमें स्टोर होते हैं गेम, ये लगाते हैं और डायरेक्टली इसके अंदर टेस्टिंग, क्योंकि रीड एंड राइट स्पीड ज्यादा है तो उस वजह से लोडिंग टाइम्स भी कम होते हैं और एफपीएस में भी ड्रॉप नहीं आता। अब आता है हमारा मेन सौदा आई मीन हमारी मेन डिवाइस ये हमारी Seagate की storage expansion है। 16 टीबी की एक्सपेंशन है ये। ये हमारा मेनली लेने का रीजन क्या था? हमारे जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, हम जो वीडियो वगैरह शूट करते हैं, एक प्राइमरी कैमरा होता है, फिर एक सेकेंडरी कैमरा भी होता है प्लस हमारे वॉइस ओवर्स होते हैं बी रोल्स होते हैं। एक प्रोजेक्ट आराम से पचास साठ जीबी का बन जाता है। अब पीसी में भाई हमारे दो टीबी storage है, वो फटाफट भर गई, फिर हमने एक और लैपटॉप के अंदर स्टोर किया, वो भर गया। मैंने कहा भाई साहब ऐसा तो काम नहीं चलेगा। तो मैंने सोचा क्यों ना एक मोटा मसाला ले लिया जाए। और भाई ये वाली जो storage है ना, इसको external पावर सोर्स चाहिए होता है, क्योंकि सिक्सटीन टीबी की storage है तो ऐसे तो चल नहीं जाएगी ना पीसी पे लगा और चलेगी। और इसकी जो रीड एंड राइट स्पीड आपको 300 एमबीपीएस के आसपास मिलेगी तो आराम से डेटा स्टोर करना हो gaming करनी हो इसके ऊपर, कोई अगर आपको एडिटिंग वगैरह के भी काम करना है तो भी ये आराम से करा देगी, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एंड सबसे बढ़िया इसका प्राइस पॉइंट थर्टी वन थाउज़ेंड के अंदर आपको सिक्सटीन टीबी की storage मिल रही है, जो कि काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है। और बात रही जेन फोर SSD के बारे में जेन फोर SSD की ऑलरेडी दो वीडियो बना रखी है मैंने, एक सैमसंग वाली बनाई थी और एक Seagate वाली बनाई थी। लगभग इनका सारा सिनेरियो सेम होता है। इन SSD से आप क्या क्या कर सकते हो लाइक पीसी में कितना डिफरेंस आता है gaming लोडिंग टाइम्स में पी एस फाइव में कैसे लगानी है, सबका सब उन वीडियो में कवर कर रखा है, वो देख लेना इन वीडियो के बाद, आपको पता लगेगा कि जेन फोर SSD कितनी काम की है। और मैंने आपको बता दिया enclosure वाला सीन सिर्फ़ उनके लिए जिनके पास SSD एक्स्ट्रा पड़ी है, वरना अगर आपको external SSD लेनी है तो सैमसंग वाली ले लेना, वन टीबी की आती है आठ नौ हज़ार रुपए में। ये बहुत महँगा पड़ जाएगा क्योंकि तेरह चौदह हज़ार की SSD है, फिर पाँच हज़ार का enclosure है, बीस हज़ार के आसपास पड़ जाएगी। Enclosure बढ़िया, लाइटें जलती है भाई साहब। तो भाई ये थी हमारी सेवेंटी थाउज़ेंड की इन्वेस्टमेंट हमारी storage expansion के अंदर। तो जो भी क्रिएटर्स लोग हैं उनको काफ़ी हद तक आइडिया मिल गया होगा कि आप क्या कर सकते हो एट प्रेजेंट अगर storage की दिक्कत आ रही है। दूसरी मेन चीज, अगर कोई मैंने गलत इन्वेस्टमेंट कर दी, आप इसके अलावा ये आप ये कर सकते थे, ये नहीं ये कर सकते थे, वो आप कमेंट सेक्शन में ओपनली बता देना, कोई दिक्कत नहीं है। एंड अगर आपको कुछ प्रोडक्टिव लगा हो, आपको कुछ हेल्प मिली हो ये चीज देख के, तो उसके लिए भी कमेंट कर देना। बस आज की वीडियो के लिए इतना था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।